हेलो दोस्तों, आज एक नया डिज़ाइन बनाएँगे। ये देखें, ये कुछ इस तरह से बन के आता है। बहुत प्यारा डिज़ाइन है, बहुत जल्दी बनता है, बहुत आसान है। ये फ्रंट साइड है और ये इसकी बैक साइड है। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, girl sweater, baby project में यूज़ कर सकते हो। आप चाहो तो इसे बॉर्डर की तरह भी यूज़ कर सकते हो, जैसे हम बॉर्डर बनाते हैं नॉर्मली एक सीधा एक उल्टा, उसकी जगह आप इसे बॉर्डर की तरह भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे एज में ये इस तरह से वेव्स में बन के आता है तो बहुत प्यारा लगता है किनारे में बना हुआ बॉर्डर्स की जगह में। तो इसे बनाने के लिए आपको 14 के मल्टीपल में स्टिचेस चाहिए, प्लस एक स्टिच एक्स्ट्रा रखेंगे डिज़ाइन कवर करने के लिए और एक एक स्टिच दोनों साइड में रहेगा सिलाई के लिए, जब हम सिलाई करेंगे उसके लिए। तो कास्ट ऑन कर लीजिए, डिज़ाइन शुरू करेंगे। ये हमारी रो वन है, रो वन से हम डिज़ाइन को शुरू करने वाले हैं। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक सीधा, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, अगेन दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ। दो बार हमने दो स्टिच राइट साइड को एक साथ बनाए हैं। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा, अगेन धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा, अगेन धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा और फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे। ये हमने टोटल चार बार यार्न ओवर करा है, एक दो तीन और ये एक, इसे मिला के चार, चार बार हमने यार्न ओवर कर लिया है। अब यहाँ पे आपने स्लिप करना है स्टिच को, स्लिप करें दो स्टिच, वापस सिलाई में लें और दो का एक कर दें। अगेन स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। ये हमारा एक सेट कंप्लीट हो गया है। इसी को अगेन आपने रिपीट करना है जितने भी सेट होंगे। तो एक सीधे से शुरू करेंगे, एक सीधा, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, अगेन दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ। धागा अपनी तरफ करेंगे, चार बार यार्न ओवर करना है, एक सीधा बनाएँ, दो, फिर से सीधा, तीन, अगेन एक सीधा और चार, चार बार यार्न ओवर हो गया है। स्लिप करेंगे दो स्टिच को, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। अगेन स्लिप करेंगे दो स्टिच को, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। अगेन फिर से दोबारा से एक सीधे से शुरू करिएगा और इसी तरह से रिपीट करते हुए आपने राइट साइड को कंप्लीट करना है। यहाँ पे ये एज में मैंने ये एक्स्ट्रा स्टिच रखा है, इसे मैं सीधा बनाऊँगी और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लूँगी। ये हमारी row one right side complete हो गई है। टर्न कर लीजिए, रॉन्ग साइड बनाएँगे। तो रॉन्ग साइड हमारी जितनी बार भी रो बनने वाली है सारी सिलाई उल्टे में ही बनेगी। तो जितने भी स्टिचेस होंगे सारे पर्ल में बनाते हुए उल्टी तरफ से उल्टे स्टिचेस बनाते हुए रॉन्ग साइड को कंप्लीट करेंगे।
तो चाहे यार्न ओवर है या निट का स्टिच है, आपने सारे स्टिचेस पर्ल में ही बनाने हैं। तो ये हमारी रॉन्ग साइड जो है वो कंप्लीट हो गई है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएँगे। अगेन फिर से दोबारा से रो वन को हम रिपीट करने वाले हैं। तो रो वन जिस तरह से हमने बनाई थी वैसे ही दोबारा से बनाएँगे। तो स्लिप करें पहले स्टिच को, एक सीधा, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, अगेन दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ। धागा अपनी तरफ करेंगे, चार बार यार्न ओवर करेंगे तो एक, ये एक बार हमने कर लिया है, निट करें, फिर से अगेन धागा अपनी तरफ करें दो, फिर से अगेन धागा अपनी तरफ करेंगे तीन, और अगेन एक बार फिर से धागा अपनी तरफ करें चार। चार, जब आप फोर्थ टाइम, फोर्थ टाइम आपने धागा अपनी तरफ करना है तो आपने स्लिप करना है दो स्टिचेस को, वापस सिलाई में लेके दो का एक बनाएँगे, अगेन स्लिप करेंगे दो स्टिच वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। ये हमारा एक सेट अगेन रिपीट हो गया है। फिर से शुरू करेंगे, एक सीधा, दो स्टिच राइट साइड को एक साथ, अगेन दो स्टिच राइट साइड को एक साथ, धागा अपनी तरफ करेंगे और चार बार यार्न ओवर करेंगे। तो ये धागा अपनी तरफ कर लिया है एक, अगेन धागा अपनी तरफ करें दो, फिर से धागा अपनी तरफ करें तीन और अगेन धागा अपनी तरफ करेंगे चार। स्लिप करेंगे दो स्टिचेस को, वापस सिलाई में लेंगे। जब आपने चौथी बार धागा अपनी तरफ करना है तो आपने दो स्टिचेस लेफ्ट साइड को एक साथ बनाने हैं। तो इस तरह से दो स्टिच एक साथ बना दें, अगेन स्लिप करें दो स्टिच, वापस सिलाई में लेके दो का एक कर दें। लास्ट वाले स्टिचेस को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लें। तो ये अगेन हमने रो वन को रिपीट कर लिया है। रॉन्ग साइड वैसे ही बनने वाली है तो सारी सिलाई को हम उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो जितनी बार भी हमारी रॉन्ग साइड बनेगी तो ये सारी सिलाई हमारी उल्टे में बनते हुए ही कंप्लीट होने वाली है। तो सारे स्टिचेस उल्टे में बना लें। तो रॉन्ग साइड हमने कंप्लीट कर ली है। रो वन और टू को हमने दो बार रिपीट कर लिया है। अब यहाँ पे जैसे आप देखोगे, यहाँ पे पहले मैंने जैसे बनाया है तो यहाँ पे नेट बना है, फिर उसके बाद ये नेट यहाँ पे आ गया है। उसी तरह से जब यहाँ पे नेट बन गया है तो ये नेट अब यहाँ पे बनने वाला है, तो इसे थोड़ा सा चेंज करने वाले हैं हम। तो स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, अगेन एक सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ कर लें। यहाँ पे हमने दो बार यार्न ओवर करा है, एक ये यहाँ पे हमने निट करा है और अगेन यहाँ पे ये हमने धागा अपनी तरफ कर लिया है। स्लिप करेंगे दो स्टिचेस को, वापस सिलाई में लेंगे, यहाँ धागा अपनी तरफ रखिएगा और दो का एक कर देंगे लेफ्ट साइड को एक साथ। अगेन स्लिप करें दो स्टिचेस को, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। यहाँ पे अब आपके पास यहाँ सेंटर वाला स्टिच आ जाएगा, ये देखें इस तरह से, तो इसे सीधा बना लें। अब दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, तो दो का एक कर दें। अगेन फिर से दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, धागा अपनी तरफ करें, एक, फिर से धागा अपनी तरफ करें, दो, अगेन धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन और फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे। ये हमारा फोर्थ टाइम धागा अपनी तरफ करा है हमने, यार्न ओवर करा है। जब आप चौथी बार धागा अपनी तरफ करोगे तो स्लिप करें दो स्टिचेस, वापस सिलाई में लें और दो का एक करें लेफ्ट साइड को। अगेन स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे। ये हमारा सेंटर स्टिच आ जाएगा, ये देखें इस तरह से, इसे आपने सीधा बनाना है। और फिर दो स्टिच बनाएंगे राइट साइड को एक साथ, अगेन फिर से दो स्टिच बनाए राइट साइड को एक साथ। दो बार आपने दो स्टिच राइट साइड को बनाने हैं। धागा अपनी तरफ करेंगे एक सीधा, अगेन धागा अपनी तरफ करके ये जो हमने एक्स्ट्रा स्टिच रखा था उसे सीधा बनाएंगे और अगेन इसी तरह से आगे रिपीट करते जाइएगा और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बना के रो को कंप्लीट कर लें। रॉन्ग साइड बनाएंगे तो ये हमारी सारी सिलाई उल्टे में बनेगी, तो जितने भी स्टिचेस हैं सारे उल्टे में बना लें। तो यहाँ पे ये मेरी रॉन्ग साइड कंप्लीट हो गई है, जितने भी स्टिचेस थे सारे मैंने उल्टे में बनाते हुए कंप्लीट कर लिया है। टर्न कर लीजिए, राइट साइड बनाएंगे। अब जैसे हमने रो वन और टू को दो बार रिपीट करा था, वैसे ही हम यहाँ पे भी अगेन फिर इसी रो को दोबारा से रिपीट करने वाले हैं। तो स्लिप करेंगे पहले स्टिच को एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे एक सीधा, अगेन धागा अपनी तरफ करके स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो का एक कर देंगे।
अगेन स्लिप करें दो स्टिच, वापस सिलाई में लें और दो का एक कर दें। सेंटर स्टिच आ जाएगा ये वाला आपका, तो इसे आपने सीधा बनाना है। अब दो बार दो स्टिच राइट साइड को एक साथ बनाएँगे तो एक, दो स्टिच एक बार बना दिए। अगेन फिर से एक बार फिर से बनाएँगे दो स्टिच राइट साइड को एक साथ, दो, दो बार हमने इसे बना लिया है। धागा अपनी तरफ करेंगे, चार बार यार्न ओवर करेंगे तो एक सीधा बनाएँ, दो सीधा बनाएँ, तीन, अगेन एक सीधा और चार। चौथी बार जब आपने धागा अपनी तरफ करना है तो स्लिप करेंगे दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे, धागा अपनी तरफ रखते हुए दो स्टिच इस तरह से लेफ्ट साइड को एक साथ बनाएँगे। अगेन स्लिप करें दो स्टिच, वापस सिलाई में लेंगे और दो स्टिच एक साथ बनाएँगे। सेंटर वाला स्टिच आ जाएगा, इसे आपने सीधा बनाना है। अब दो बार आपने दो स्टिच एक साथ बनाते हुए राइट साइड को बनाना है, तो इस तरह दो स्टिच लें, दो का एक कर दे, एक, फिर से दो स्टिच लें और दो का एक कर दे, दो, दो बार हो गया। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक्स्ट्रा स्टिच को सीधा बनाएँगे और सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाते हुए रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी अगेन रिपीट बन गई है दोबारा से रो। रॉन्ग साइड बनाएँगे तो सेम रहेगा, रॉन्ग साइड में आपने कुछ नहीं करना है, सारी सिलाई को उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने रॉन्ग साइड कंप्लीट कर ली है, जितने भी स्टिचेस थे सारे उल्टे में बनाते हुए कंप्लीट कर लिए हैं। और यहाँ पे हमारा डिज़ाइन भी जो है वो कंप्लीट हो गया है। जैसे मैंने आपको कहा था बहुत आसान है, बहुत जल्दी बनता है डिज़ाइन। तो ये हमारा एक रिपीट जो है ख़त्म हो गया है। अगेन फिर से दोबारा से रो वन से शुरू करेंगे और इसी तरह से आगे रिपीट बनाते जाएँगे। तो डिज़ाइन कैसा लगा मैसेज कीजिएगा, पसंद आए तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा मेरे चैनल को, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और रो वन से डिज़ाइन को दोबारा से बनाते हुए रिपीट करते हुए हम इसे एक बार फिर से शुरू कर लेते हैं। स्लिप करेंगे पहले स्टिच को, एक सीधा, दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ, फिर से दो स्टिच बनाएँगे राइट साइड को एक साथ। धागा अपनी तरफ़ करेंगे एक सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे दो, फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे तीन। अगेन धागा जब आप अपनी तरफ़ करोगे चौथी बार तो स्लिप करना है दो स्टिचेस को और लेफ़्ट साइड को दो का एक करना है। फिर से दो स्टिच स्लिप करेंगे, वापस लेंगे और दो का एक कर देंगे। अगेन सेंटर स्टिच आ जाएगा, इसे आपने सीधा बनाना है। और फिर राइट साइड को दो स्टिच एक साथ, राइट साइड को दो स्टिच एक साथ। धागा अपनी तरफ़ करेंगे एक, दो, तीन और चार में आपने स्लिप करना है दो स्टिचेस को और लेफ़्ट साइड को दो स्टिच एक साथ बनाने हैं। तो इस तरह से आपने ये रो वन जो है दोबारा से रिपीट शुरू हो गई है। इसी तरह आप रिपीट करते जाएँगे और डिज़ाइन आगे बनता जाएगा। तो ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत प्यारा लगता है ये बॉर्डर में बना हुआ, बहुत प्यारी लुक आती है इसकी बनके। तो इसे बॉर्डर में बनाइएगा, तो ट्राई ज़रूर करिएगा और प्लीज़ भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। Thank you.